हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप भी दोस्तों अगर अपने सैमसंग के मोबाइल में गैलरी को ऐप लॉक लगाना चाहते हैं तो इस वीडियो को दोस्तों आपने शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखना है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप भी अपने सैमसंग के मोबाइल में गैलरी को ऐप लॉक लगा पाएंगे, वो भी दोस्तों बिना किसी एप्लीकेशन की हेल्प से। इसके लिए दोस्तों आपने अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करते जाना है और यहाँ पर दोस्तों आप सभी के मोबाइल में एक ऑप्शन देखने को मिल जाती है एडवांस फीचर्स। इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों आपने क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों सबसे लास्ट में आपने चले जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाती है लॉक एंड मास्क ऐप्स। इस वाली सेटिंग्स को दोस्तों आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप सभी के मोबाइल में ये सेटिंग ऑफ रहती है, तो सबसे पहले आपने इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे एक पैटर्न पिन या पासवर्ड दोस्तों ये मांगेगा, तो आपने दोस्तों एक पैटर्न को सेट कर लेना है जो दोस्तों आप अपने ऐप लॉक में लगाना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपने एक इस तरह से एक पैटर्न को सेट करना है। इसके बाद दोस्तों दोबारा आपने इसको इस तरह से डालकर कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ टाइम ये लोडिंग लेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दूसरे नंबर पर आपको लॉक्ड ऐप्स की ऑप्शन देखने को मिल रही है, इसमें दोस्तों आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों अब सिंपली आपने क्या करना है, जिस एप्लीकेशन को आपने ऐप लॉक लगाना है यहाँ पर ऐड के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे मैंने दोस्तों आपको शुरू में ही बताया था, हम गैलरी को ऐप लॉक करना चाहते हैं तो गैलरी को इस तरह से आपने सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों डन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जो हमारे मोबाइल में जो गैलरी एप्लीकेशन है वो लॉक हो चुकी है। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पर चेक भी करवाता हूँ। जैसे मैंने दोस्तों अपने मोबाइल में गैलरी को ऐप लॉक करना था तो गैलरी में यहाँ पर आप देख सकते हैं अब लॉक हो चुका है। जैसे मैं दोस्तों अब इसको ओपन करता हूँ तो यहाँ पर ये पैटर्न मांग रहा है जो मैंने दोस्तों वहां पर सेट किया था। जैसे मैं यहाँ पर दोस्तों इस पैटर्न को दे दूंगा, यहाँ पर दोस्तों मेरी यहाँ पर गैलरी ओपन हो जाएगी। इस तरह से दोस्तों आप सैमसंग के किसी और एप्लीकेशन को भी ऐप लॉक लगाना चाहते हैं तो उसको भी दोस्तों इसी तरह से सेम आपने सेटिंग्स में चले जाना है और वहां पर दोस्तों आपको वो ऑप्शन देखने को मिल जाती है। इसके बाद दोस्तों लॉक्ड ऐप में जो आपने दोस्तों एप्लीकेशन को लॉक करना है इसी तरह से दोस्तों आपने उसको ऐड कर लेना है। अगर दोस्तों यहाँ से आप इसको अनलॉक भी करना चाहते हैं तो अनलॉक कर सकते हैं। अगर किसी और एप्लीकेशन को भी आप ऐड करना चाहते हैं तो इस तरह से आपने ऐड पर क्लिक कर लेना है और जिस भी जिस एप्लीकेशन को आप ऐप लॉक करना चाहते हैं इस तरह से सिलेक्ट करना और डन कर देना है। सेम इसी तरह से दोस्तों आपने स्टेप को फॉलो करना है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की ये सेटिंग्स आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना और दोस्तों सैमसंग के सभी यूज़रों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करना।